हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों बजाज हाउसिंग के आईपीओ के बारे में। bajaj housing finance का आईपीओ यहाँ पर बिग gmp देखने वाली है और यहाँ पर जो इसका पैसा डबल होने की संभावना यहाँ पर देखने को मिल रही है। आज की क्या रेटिंग है दोस्तों, यहाँ पर हम बात करेंगे। आईपीओ जो कि यहाँ पर 11 को बंद हुआ है, बंद किया गया था 11 सितंबर से, अभी यहाँ पर सोमवार को लिस्टेड होने वाला है कंपनी। तो क्या यह gmp इसकी अपडेट हो सकती है एंड अप ट्रेंड मोमेंटम में यहाँ पर क्या हो सकता है, तो यहाँ पर आगे हम बात करेंगे इसके बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए बजाज हाउसिंग के आईपीओ की पूरी डिटेल्स है ना दोस्तों। यहाँ पर सबसे पहले अपन बात करेंगे इसके आई gmp के बारे में। तो बजाज हाउसिंग का अंतिम gmp 77 है। अंतिम बार 15 सितंबर को अपडेट दो अट्ठावन पर किया गया है एंड सत्तर रुपये के प्राइस बैंड के साथ bajaj housing finance को अनुमानित लिस्टिंग कीमत जो कि एक सौ सैंतालीस रुपये हो सकती है, है ना दोस्तों। और कैम्प प्राइस का आज का gmp प्लस में है और प्रति शेयर प्रति लाभ हानि 110% का रिटर्न आपको यहाँ पर बजाज फिनसर्व की तरफ से यह न्यूज़ अपडेट है जो कि bajaj housing finance के आईपीओ के बारे में, यानी कि पैसा डबल होते हुए देखने को मिल सकता है। आईपीओ में जिसको भी अलॉटमेंट हुआ होगा, आईपीओ का रिटेल सब्जेक्ट सौदा जो कि टू सब्जेक्ट टू सौदा यहाँ पर 12,500 हुए हैं और हाउसिंग ipo स्मॉल एनएचआई सब्जेक्ट सौदा सत्रह एक लाख पचहत्तर हज़ार हुए हैं, है ना। और इसके दैनिक आधार पर gmp अपडेट होती है। 75 सत्रों की ग्रे मार्केट गतिविधियों के आधार पर आईपीओ जीपीएम की ओर बढ़ा है। एक मजबूत लिस्टिंग की उम्मीद हो सकती है बजाज हाउसिंग के फाइनेंस के आईपीओ के बारे में। सबसे कम gmp इसकी 36 है जबकि सबसे ज़्यादा gmp 84 है। अपेक्षित लिस्टिंग मूल्य आज के bajaj finance ipo जो कि दैनिक मूल्यों के रुझान के लिए हम साथ बने रहते हैं, यानी कि अगर यहाँ पर bajaj housing finance सतहत्तर अठहत्तर रुपये पर लिस्टिंग के लिए आया था और यहाँ पर उसके ऊपर यानी कि सतहत्तर रुपये के ऊपर की gmp देखने को मिल रही है। पैसा यहाँ पर डबल होते हुए देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आप पूरा एक कैलकुलेशन देखेंगे कि कब कब क्या देखने को मिला है। तो यहाँ पर पिछले तीन दिन को आपको यहाँ सबसे पहले बता रहा हूँ पंद्रह सितंबर का यानी कि आज की डेट का आईपीओ का मूल्य सत्तर सत्तर रुपये है, gmp सतहत्तर रुपये है ना। अनुमानित जो सूची मूल्य जो सौदे यहाँ पर आपको आज की डेट के हैं, अनुमानित सूची मूल्य एक सौ सैंतालीस रुपये पर यहाँ पर लिस्टिंग हो सकता है सोमवार को। यहाँ पर आज की डेट में थोड़ा सा माइनस देखने को मिला, लेकिन कल की डेट में यह अप ट्रेंड था जो कि चौरासी रुपये पर था और जो यहाँ पर लिस्टिंग प्राइस हो सकती थी कल की डेट में सौदे भी ज़्यादा हुए हैं, तेरह हज़ार सात सौ से लेकर एक लाख इक्यानवे हज़ार। और यहाँ पर एक सौ चौपन रुपये पर हिसाब से यहाँ पर लिस्टिंग हुआ था, यानी करीबन करीबन यह लिस्टिंग प्राइस डेढ़ सौ के अनुमान हो सकता है। और तेरह तारीख को भी यहाँ पर gmp बढ़ा था अठहत्तर रुपये पचास पैसा और एक सौ अड़तालीस रुपये के करीबन लिस्टिंग की अनुमानित थी उस दिन, है ना। इस तरीके से यहाँ पर आवंटन यहाँ पर किया गया था। बंद ग्यारह सितंबर को हुआ था और यहाँ पर उसी दिन से यहाँ पर सब्सक्रिप्शन मोस्ट हो रहे थे अप ट्रेंड में एक सौ चौवालीस, एक सौ अड़तालीस, एक सौ अड़तालीस पचास और एक सौ चौपन तक यह गया है। तो यहाँ पर जो लिस्टिंग अनुमानित हो सकती है डेढ़ सौ के करीबन हो सकती है। पैसा यहाँ पर डबल होते हुए देखने को मिल सकता है, यानी कि एक सौ दस, सौ, एक सौ पाँच परसेंट, एक सौ बारह परसेंट। तो यहाँ पर एक माने तो एवरेज सौ परसेंट के आसपास इसकी लिस्टिंग सोमवार को हो सकती है। दोस्तों अगर आपको आईपीओ से रिलेटेड, पर्सनल फाइनेंस से related and technical analysis, stocks and mutual fund से रिलेटेड इस चैनल पर बने रहें। आपको आने वाले समय में अच्छी अच्छी जानकारी और ये अप टू डेट जानकारी इस चैनल के माध्यम से मिलने वाली है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा। और बाज़ार में निवेश करते हैं, इसमें वित्तीय जोखिम की संभावना हो सकती है क्योंकि बाज़ार ऊपर नीचे होते रहते हैं। तो कृपया अपने किसी सलाहकार की सलाह लेकर ही बाजार में निवेश कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।